और यहां देख रहा है देखिए कि नदिया कैसे दुसित होती हैं, खरकाई नदी भी अने नदियों जैसी ही दुसित है, बहुत गंदी है, कहीं कहीं तो गंदगी इतनी ज़्यादा है कि आप मतलब देख के व्यतित करेंगें, बहुत दुखी फील होंगे कि ऐसा हो चुका है इस नदी का हालत यहां भी देखिए कचड़ा भरा हुआ है और आप यह देख रहे हैं क्या अगर आप गौर से देख पा रहे हैं यह दिल्ली के यमुना नदी में जो टॉक्सिक फेन जो होता है जहरीला जो फेन जाग वो जहर हमारी आपकी बस्तियों से निकलने वाला नाले का पानी यह हमारी बस्तियों से होता हुआ हम नाले में सब कुछ बहा देते हैं और यह हमारी बस्तियों से निकलता हुआ देखिए नदियों के पास आकर इसको क्या कश्ट दे जाता है किस हालत में नदियों को छोड़ देता है यह यह सारी चीज़े अब जाकर नदी में मिलेंगी और देखिए कैसा यह मिलन है कैसा फेन फेन हो गया है आप देखिए बहुत ही पीड़ादाई चीज है यह अच्छा नहीं लगता कि कि ऐसे ऐसे कई नाले इस नदियों में फाइनली जाकर मिलते हैं और बहुत नदियों का स्वरूप बदल कर रख देते हैं बहुत गंदा हो जाता है नदियां यह कितना काला काला फानी है यह बह रहा है कि इसका क्या उपाए है इसका उपाए है सीटी को मैनेज़ करना होगा सिवरेज मैंट यह होता है यह करना होता है वह करें लोग तो जरूर हो सकता है बहुत बुरा महक भी है आप वीडियो में है तो आप यहां सकते लेकिन ये काफी बद्बू भी इसे आ रही है तो यह नदियों को कई रूपों से नुक्सान पहुंचा रही है बद्बू पन आ जा रहा है पानी में ऐसे करने से यह है इतने अगया यह नहीं खुबसूरत नदियां है वो दिरे दिरे अपना गुन्वत्ता जो होती है चलिए हम खरकाई-nadी का आज का सुभव का जो सफर है वह यहीं समापत होता है खरकाई-nadी हमारे दिल के बहुत करीब है हम अक्सर यहां हर दिन आते हैं और आपको कुछ-कुछ चीजे खरकाई से रिलेटेड बताते हैं आपको भी अगर कुछ चीज देखना हो जाना हो तो कमेंट एक से लगूस सकते हैं यह है खरकाई नदी से मुट को जा रहे हैं खरकाई खरकाई शाल है अनंद है अजीवन है हूजा मीघ मीघ बतसना कुछ हूए